हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Master Vaibhav Hire में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 11th English chapter first being neighbourly, इसका Brainstorming यानी कि इसकी एक्सरसाइज। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। बहुत आसान भाषा में आपको एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, साथ ही साथ आंसर भी देने की कोशिश करूंगा। तो ए वन में दिया गया आपको फर्स्ट में Joe's decision to make friend friends with the lonely boy next door proves to be a good one. Elaborate. You may begin with the Joe as a bold friendly and a warm person. अब देखिए जैसे कि जो का एक डिसीजन था, उसका एक निर्णय था कि लोनली मतलब जो भी अकेला लड़का है उसके साथ दोस्ती करना, और उसने वो अचीव कर लिया, उसने वो प्रूव कर दिया, यानी कि उसने वो सिद्ध भी कर दिया, यानी कि उसने वो करके दिखाया। और अ गुड वन यानी कि वो एक गुड क्वालिटी थी। उसके बाद था यहाँ पे बोला गया है you may begin with the Joe as a bold friendly and a warm person. अब आपको स्टार्टिंग क्या से करनी है, Joe as a bold friendly and warm person, यानी कि आपको लिखना है। अब इसके ऊपर आपको यहाँ से शुरुआत करनी है कि Joe as a bold friendly and warm person, इसके ऊपर आपको इस चैप्टर को लिखने की कोशिश करनी है। इसका सारांश भी लिखोगे आप, इसकी समरी भी लिखोगे तो भी चलेगा, लेकिन पूरा का पूरा चैप्टर अगर ट्वेल्व पेजेस का शायद से आप लिख सको तो लिख देना। उसके बाद आपको सेकंड में read extract begin being neighbourly and complete the following statements. अब देखिए सेकंड में आपको बोला गया है रीड, मतलब इसका एक्सट्रैक्ट जो है वो रीड करना है बीइंग नेबरली का, एंड ये जो सेंटेंसेस है इन्हें पूरा करना है, कंप्लीट करना है, कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। अब ये चारों के चारों सेंटेंसेस आपको कंप्लीट करनी है। ए में बोला गया है to Joe the fine house seemed like, तो आपको ये सेंटेंस जो है पूरा करना है। उसके बाद बी में दिया गया आपको Joe swept a path around the garden for, अब आपको ये सेंटेंस भी पूरा करना है। मतलब आप जैसे ही अगर आपको इसका आंसर चाहिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, इस पर इसका आंसर शीट का pdf हमने अवेलेबल करवा के दिया, आपको पूरे आंसर्स रियल वन आंसर्स आपको मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, यहाँ पर हम सिर्फ एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये लाइन भी कंप्लीट करनी है। उसके बाद सी में बोला गया है Joe enter the old stone house carrying, तो आपको यहाँ पर भी ये भी लाइन आपको पूरी करनी है। उसके बाद डी में in order to tidy the room Joe dot dot dot, तो इसको भी पूरा कर देना है। थर्ड में बोला गया है bring out the construct contract between the two houses with the help of the following points. अब यहाँ पर आपको डिफरेंट जो भी है उनमें फ़र्क क्या है इसे बोलते हैं आपको डिस्टिंग्विशन बिटवीन। इस तरीके से आपको house of March, house of house of March यानी कि मार्च का जो हाउस है और house of the Lawrence, Lawrence, तो इसका इन दोनों के हाउस में जो भी डिफरेंट है वो आपको लिखना है, यानी कि डिस्टिंग्विश करना है, आप ऐसा बोल सकते हो। इन दोनों में डिफरेंट फाइंड करना है ऐसा बोल सकते हो। ओल्ड ब्राउन हाउस तो वो हाउस ऑफ लॉरेंस कैसा था वो लिखना है। उसके बाद वेल केप्ट ग्राउंड लॉरेंस का उसके ग्राउंड जो थे अच्छे थे, तो लेकिन हाउस ऑफ द मार्च वो कैसे थे, यहाँ पर ये डिफरेंट आपको लिखना है। तो चलिए सेकंड वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ए टू की तरफ, जहाँ पर है the traits of the character you meet in the extract are jumble, sort the them out and write them appropriate columns. अब देखिए ये जो आपको ट्रेट्स, यानी कि ये जो एक्सट्रैक्ट दिए गए, ये जो वर्ड्स दिए गए, ये आपको उनके सामने, जो के सामने, लॉरी के सामने, ग्रैंड कैप, ग्रैंडपा के सामने, मतलब हमने किस, किस पे सुना था, ये किस, कौन किससे मिला था, ये कैरेक्टर कब, मतलब ये जो वर्ड्स है हमने कब किसके मुँह से सुने थे, तो आपको यहाँ पर वो लिख देने हैं। उसके बाद ए थ्री में बोला गया है राइट डाउन, यानी कि ए थ्री के तरफ बढ़ते ए थ्री में बोला गया है write down in your own words the way Lawrence confirm the names of the March sisters, यानी कि आप, आपको आपके शब्दों में लिखना है, आपके वर्ड्स में लिखना है कि लॉरी, जब लॉरी है उन, उसने जब क-, उसका जो रास्ता था कंफर्म करने का, मतलब मार्च के सिस्टर्स का नेम कंफर्म करने का, जानने का, वो रास्ता आपको लिखना है। उसके बाद सेकंड में give a brief account of the interaction between grandpa and Joe, यानी कि ग्रैंडपा और जो के बीच में जो भी मतलब वो संवाद कन्वर्सेशन हुआ था वो आपको लिखना है। उसके बाद शॉर्टली लिख सकते हो आप। ए फोर में बोला गया है फाइंड प्रोवर्ब मैक्सिम, यानी कि ए फोर की तरफ बढ़ते हैं, find proverb maxim and idioms related to friendship, यानी कि इस जो पूरा चैप्टर बीइंग नेबरली, इसमें पूरे चैप्टर में फ्रेंडशिप के ऊपर जो प्रोवर्ब्स, मैक्सिम्स, आइडम्स, यानी कि वाक्य प्रचार, मनी, जो कुछ भी बोलते हो वो आए वो आपको फाइंड करके लिखने हैं। जैसे कि bird of a feather flock together, यानी कि पंखों के पक्षी एक साथ ही उड़ते हैं, ऐसा आप बोल सकते हो। तो इस तरीके से जो भी आए है वो आपको चारों के चारों लिख देने हैं यहाँ पर। उसके बाद सेकंड में the extract deals with the atmosphere of two homes, collect the words associate, associated with, यानी कि होम, होम से रिलेटेड एटमॉस्फेयर के ऊपर जो भी दो वर्ड आए वो आप लिख सकते हो। उसके बाद लाइब्रेरी एंड गार्डन, दो दो वर्ड आप एटमॉस्फेयर से रिलेटेड आप लिख, आपको लिखना है, उसके ऊपर वो कलेक्ट करने यहाँ पर एसोसिएटेड विद डील, यानी कि यहाँ पर जो भी डील करते हैं उसके वक्त। उसके बाद यहाँ पर एफ आई में चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच। अब देखो स्पीच तो आपने पढ़ा ही होगा पिछले साल या तो इस साल भी, तो आपको directly change into indirect speech, सिर्फ आपको इनडायरेक्ट स्पीच में इसको ट्रांसलेट करना है। अगर आपको सिर्फ इसके आंसर चाहिए तो भी डोंट वेरी, आप बोलोगे सिर्फ एक्सप्लेनेशन यहाँ पे बता रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ पर हमने इसका पूरे के पूरे आपको आंसर्स दे चुके हैं, यानी कि pdf के साथ। तो जाओ एंड टेलीग्राम ग्रुप पे आप आंसर देख लो, लेकिन एक्सप्लेनेशन जिन्हें भी चाहिए तो वो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आपको ए सिक्स में, ए सिक्स में बोला गया है narrate in hundred words and incident that illustrate the way of friend, friend of yours made you feel happy and accepted at some point in your life. अब आपको सौ वर्ड में सौ से ज़्यादा भी लिख सकते हो, सिर्फ आपका एक किस्सा लिखना है। जब आप मतलब आपने जब फ्रेंडशिप की, आपने किसी से फ्रेंडशिप की और आपने जब उसकी फ्रेंडशिप एक्सेप्ट की, आपको अच्छा लगा, उसके ऊपर आपको एक आपके लाइफ का एक छोटा सा किस्सा सौ वर्ड में आपको लिखना है। सेकंड में बोला गया आपको give reason for us being reluctant to make a friend with some stranger but being comfortable with some even after meeting them for a first time. अब देखिए आप कुछ गलत लोगों से भी, गलत लोगों की भी संगत रखते हो, गलत लोगों से भी आप दोस्ती कर लेते हो, लेकिन उस वक्त बीइंग कंफर्टेबल विथ सेम और किसी के साथ आपको अच्छा भी लगता है, even after meeting them For the first time, और जब आप उनसे फर्स्ट टाइम मिलते हो तो आप, आपको अच्छा भी लगता है, उसका रीज़न आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आपको दिया गया है थर्ड में, are friends different from neighbours, are, are you friends with your neighbours, give example and write. जैसे कि आपको पता है यहाँ पे बोला गया है आ, दोस्तों से अलग, मतलब शेजारी, जैसे कि बोल सकते हो आप पड़ोसी दोस्तों से अलग होते हैं क्या, या दोस्ती होते हैं दोस्तों से अलग होते हैं, या दोस्तों में और पड़ोसी में क्या फ़र्क है, ऐसा कुछ। Are are you friends with your neighbours, यानी कि आप, आप आपके पड़ोसियों से दोस्त हो क्या, या आपके पड़ोसी आपके दोस्त है क्या। गिव एग्जाम्पल्स एंड राइट, आपको एग्जाम्पल दे के राइट देना है। जैसे कि राइट मतलब राइट लिखना है आपको। जैसे कि बोला जाए तो बहुत सारे पड़ोसी एक दूसरे के दोस्त ही बन जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फोर्थ में बोला गया है make a note in your exercise book about home people amused themselves in earlier times without TV, internet और सोशल मीडिया फॉर एंटरटेनमेंट। जैसे कि पुराने ज़माने में अगर देखा जाए, जैसे कि तारक मेहता के भिड़े के ज़माने में अगर देखा जाए तो उनके वक्त में ना तो टीवी थे, ना तो इंटरनेट थे, ना तो सोशल मीडिया थी। तो वो इंटरटेनमेंट कैसे करते थे, वो कैसे मनोरंजन करते थे, वो एंटरटेन कैसे रहते थे, इसके ऊपर आपको लिखना है, इसके ऊपर आपको स्टोरी लिखनी है। ऐसे वन की तरफ बढ़ते, ऐसे वन में आपको बोला गया है use your imagination and extend the story in about hundred to one fifty words. अब आपको आपकी इमेजिनेशन के इसके ऊपर स्टोरी लिखनी है सौ से डेढ़ सौ शब्दों में। स्टोरी किसके ऊपर कि पुराने ज़माने के लोग without TV without social media के बिना कैसे वो, यानी कि कैसे वो रहते थे, कैसे वो अपना एंटरटेनमेंट करते थे। उसके बाद एट ए एट में दिया गया आपको प्रोजेक्ट, तो प्रोजेक्ट की तरफ बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट में आपको बहुत ही आसान भाषा में बताया गया है। अगर आप एक सामाजिक है, जैसे कि आजकल हर कोई सामाजिक है, क्या करता है वो, यानी कि सोशल मीडिया पे है, जैसे यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर और ऑल्सो ऑल। अगर आप एक फेमस हो, यानी कि एक सोशलिस्ट हो, और अगर आप एक सोशलिस्ट हो, लोग आपसे जुड़ते हैं, आप लोगों से, नए नए लोगों से जुड़ते, एक दूसरे से कनेक्टेड। जैसे कि आपने बोला यहाँ पर देखो कनेक्ट बोला गया है, फेसबुक इज़ द बेस्ट, मतलब यहाँ पर जैसे कि आपने एड में सुना होगा, Facebook, Facebook is the best platform for connect each other, ऐसा बोला जाता है। तो अगर आप एक कनेक्ट हो, एक सोशल हो, और अगर आप आपसे इजीली कनेक्ट हो जाते हैं तो आपके लिए बहुत सारी करियर अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है। प्रोजेक्ट में बोला गया है, मैं खुद नहीं बोल रहा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, make a list of career available to you and write brief about them, और शॉर्टली आपको उसके ऊपर लिखना है। आपके लिए जो कुछ भी करियर अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है, अगर आप एक सोशल हो तो वो आपको लिखनी है। For example human resource develop और एच डी आर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट था। होप आपको ये बीइंग Neighbourly का पूरा वाला वर्कशॉप जो भी आपको Brainstorming था एक्सप्लेनेशन के साथ समझ में आ गया होगा। जैसे कि जिनको भी आंसर चाहिए तो डोंट वरी, मैंने इस वीडियो में आपको तो सिर्फ एक्सप्लेनेशन दिया है। अगर आपको चाहिए इसकी पूरी की पूरे आंसर्स तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर सभी के सभी आंसर्स जो है वो भी मिल जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक्सप्लेनेशन नहीं, उन्हें तो सिर्फ आंसर चाहिए होते हैं। तो मैं आपको यही सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप डिस्क्रिप्शन में जाओ एंड वहाँ से आपको क्या करना है, इसके आंसर्स आपको मिल जाएंगे, वहाँ पर हमने लिंक दी गई है। तो होप आपको ये पूरा का पूरा Brainstorming एक्सप्लेनेशन के साथ पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। तो सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको कोई इसके ऊपर डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। साथ ही साथ आपको अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो एंड वहाँ पर भी आप हमें डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में हमारे चैनल पे उस का पूरा का पूरा सिलेबस अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हो। मिलते हैं अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।